आप सभी को मेरा प्रणाम। ArpnaLL.b YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम लोग कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट समाश्रित संविदा के बारे में जानेंगे। समाश्रित संविदा का प्रावधान इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 चैप्टर 3 सेक्शन 31 से 36 में वर्णित है। सेक्शन 31 समाश्रित संविदा कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट का परिभाषा बताती है। समाश्रित संविदा से तात्पर्य ऐसे कॉन्ट्रैक्ट से है जिसमें इन्फोर्समेंट ऑफ राइट तत्काल नहीं फ्यूचर में होता है और किसी घटना के घटित होने या घटित न होने पर निर्भर होता है, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट को कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट कहा जाता है। जैसे ए बी से एग्रीमेंट करता है, यदि बी का गृह जल जाती है तो बी को ए दस हज़ार रुपया देगा। यह कंटिजेंट कॉन्ट्रैक्ट है, अर्थात बी की गृह नहीं जलती है तो ए बी को दस हज़ार रुपया नहीं देगा, जल जाती है तो देगा। आवश्यक तत्व, कॉन्ट्रैक्ट टू डू और नॉट टू डू समथिंग, कुछ करने या न करने की संविदा। घटना कंटिजेंट होनी चाहिए, ना कि स्वयं के कॉन्ट्रैक्ट का। अनिश्चित घटना पर निर्भर होना चाहिए। घटना वचनदाता की इच्छा पर होना चाहिए। dhanyavad।